प्यारे बच्चों आप सभी कैसे हैं आप अपना ख्याल सही धंग से रख रहे हैं ना इस कठिन परिस्थिति में आप सभी को अपना ख्याल रखना है और साथ ही अपने परिवार के हर सदस्य का अपने माता-पिता का, दादा-दादी का, नाना-नानी का, अपने दोस्तों खावी, सो आप सभी को सुरक्षित रहना है और सतर्क रहना है, ठीक है, तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ, कक्षा आज की पाथ्य पुस्तर पल्लव भागतीन, मैं एक सुन्दर कविता है, जलाशे के किनारे कुहरी थी, और उसी कविता को मैं आप सभी के लिए लाई हूँ, उस कविता के कवी है सूरिकांत्र पाथी निराला जी, और सूरिकांत्र पाथी निराला जी का जन, 1896 इस्वी में पश्चिम बंगाल के मैदिनीपुर में हुआ था, मैदिनीपुर में एक छोटा सा स्थान है, जो महिशा दल कहलाता है, तो महिशा दल में उनका जन हुआ था, और इसी वज़े से उन्हें कभी कवार महिशा पती भी बुलाया जाता है, तो सूरिकांत रिपाठी निराला जी का जो हिंदी साहित्य में जो अबदान है, जो उने योगदान दिया है, वो छायावाद के प्रतिनिधी कवी के रूप में, उनका स्थान बहुत ही उच्छ स्थान पे रखाया गया है, अब छायावाद क्या है, छायावाद जो काल है ह हिंदी साहित्य में वह शुरू हुआ था उन्नीस सो अठारह इस्वी में और यह काल खतम हुआ था उन्नीस सो इस्वी में इस समय जिन जिन कव्यों ने अपने रचनाओं से हिंदी साहित्य को बहुत ही सम्रिध्य कर दिया तो उन कव्यों में से सुरीकान तुर्पाथी निराला जी भी एक हैं और वे चायावाद के प्रतिनिधी कवी के रूप में जाने जाते हैं अब चायावाद में हुआ क्या चायावाद में जयशंकर परसाद जी ने महादीवी वर्मा जी ने अपनी रचनाओं से हंदि साहिद्व को सम्रिद्ध किया 혁 को इन रचनाओं में इन सभी कव्यों ने इन सभी लेखकों ने विभिन तरीकों से किसी ने वीरस का प्रयोग किया किसी ने भक्ती रसका प्रयोग किया किसी ने वस्तुओं का मानवी करन करके हिंदी साहित को सम्रिद्ध किया तो इस तरह से उन्होंने जो भी काम किये इसी वज़े से इस काल को छायावाद कहा जाता है और उनकी मृत्यू सुरिकांत रपाथी निराला जी की मृत्तिव हुई थी 1961 इस्वी में तो हम अब आगे बढ़ते हैं जलाशे के किनारे कुहरी थी कविता को समझने की और इस कविता में सूरिकांत रिपाठी निराला जी ने अपनी प्रकृती प्रेम को दर्शाया है उन्होंने रात के समय एक सर्वर के आसपास का वातावरन कैसा होता है उसे अपनी काविक भाशा में व्यक्त किया है चारो तरफ फैला हुआ कोहरा और साथ ही विभिने व्रिक्षो की उपस्तिती से सरोवर का सौंदर्य बढ़ जाता है वैसे तो वातावरन सुनसान है परन्तु जुगनू, पपीहा, सियार, आदी के प्रदर्शन को कवि ने बड़ी ही सहज भाशा में बताया है सुब़ होते ही कैसे रात्री का सौंदर्य खत्म हो जाता है कवी ने उसका भी वर्लन किया है तो पहला च्छन हम देखते हैं जलाशे के किनारे कुहरी थी हरे नीले पत्तो का घेरा था पानी पर आम की डाल आई हुई गहरे अंधकार का डेरा था तो जलाशे के किनारे कुहरी थी, जलाशे मतलब छोटा सा हम तालाब बोल सकते हैं, अमी जोड़ी अखो में जाओ, अमी खुरू, पुखुरी एता, खुरू बार, हेटू को बोपारू आमी, जलाशे के किनारी कुहरी थी, आरो जलाखों उसर, बाहे, पुखुरी टू उसर, किहा सीले कुहरी, कुहरी मैंने होल, कुमोली आरो, अमार हिंदी, आमी येतू आसलते कोहरा बुली कुएं, किन्डु येतू कावबीक भाखार, और कोमान खुलाई पिने, कुहरी बुली कोई हाइ पुखरी ऐखे़न, πटोपकेद छानों, कोमुरी अहिल, हारी निले पतोका घेरा था, तerson मैं पटोपकेद अरुकेदा रहल निला पकैंट तौर, पनी पर All the सब्सक्रेब याहा है, पुखरी टू आबॉरी ठोई शीले, पानी पर आमकी डाल आई हुई पानीट, पुखरी टू पानीट , आहे किनारोट पारथ्थका आमगोस बुर डाल बुर, पानीट ँटल पोडी असे अहे आसे अरु क्ले आंधकार का दे रा था आरु पुखरी टू एक डाउम पानी पर आम की डाल आई हुई घहरे अंधकार का देरा था तालाब के चारो और कोहरा चाय हुआ था सार्योफल यह से ले हरे नीले पत्तों का घहरा था हरे और नीले रंके पत्तों ने चारो तरफ से उस तालाब को घहरा हुआ था पानी पर आम की डाल आई हुई थी पानी आमोर डाल आम गोस्पुर जिबू डाल पोरी पोरी आसे ले और गहरे अंधकार का देरा था यहरी आंधकार में एकडम बने पहुत बिसी आंधकारों कोठा को़से गहरा आई गोभीर अंधकारों बलीके अपानो और डेरा था मतलों डेरा मतलों वहाँ पे गहरा अंधकार छाया होगाइं ठाल एकडम अंधकार, गोभीर अंधकार आसीलों कोड़ी अचने पर शाप arranged aux пока हमने पहला चंद पढ़ लिया अब हम दूसरे चंद की ओबढ़ते हैं किनारे सुनसान थे जुग्णू के दलदम के यहां वहां चमके वन का परिमल लिये मलय बहा नारियल के पेड़ हिले क्रम से तार खड़े ता करहे थे सब को अब दूसरे चंद में क्या क्या हां गया है उस तालाव के किनारे सुनसान थे मनें हे रातिर हमोई को नोथे पुखुरीर सार्यू फाले एक डॉंग नीजान पूरी बेखितास सिरे आरू जुग्णू के दल दम के यहां वहां चमके जुग्णू मनें जुना की पूरवा क कि दुम्हाइल के निश्वें दिखी साई तिपिक तपक तिपिक तपक धिमिक धमा के जोली ठटाका तोते जोली ठटा का तुक्याद कोई से किनारे सुनसान थे सार्यू खलें जैने डॉम नीजान पूरीबिह आरू तार माजो ते जुग्णू के दल यहां वहां चमक रह थे वन का परिमल लिये मलय बहा वन का परिमल मतलब वन का परिमल परिमल मतलब सुगन्द वन का परिमल लिये मलय बहा मलय मतलब हवा जो हवा है जो चारों और वन जो है तालाब के हवा जब वन से गुजर रही है तो वन का जो परिमल है वन की जो खुश्बू है है हुबाख्टू जैन बौता है लोयाही से नार्यल के पेड़ हिले क्रम से और जो नार्यल के पेड़ चारो तरफ हैं वे क्रम से इधर इधर हिल रही थे और टार खड़े ताक रहे थे सबको और एसा लग रहा था जो तार के पेड़ हैं तालको सायस है किनारी सुनसान थे जुग्नू के नल दमके यहां वहां चंब के वन का परिमल लिये मलय बहा नारियल के पेड़ हिले क्रम से तार खड़े ताक रहे थे सबको किनारे सुनसान थे जुगनु के दल यहां वहां चमक रहे थे यह पारबूर एकड़ाम निजान होया सिले अरुजुना की पुरवाबूर धिमी धामा के सार्युँफाले जिलिकीया सिले अरु जित्तु हुगन्धी बट़ा है भुआए निशिले अरु हे भुषखाd का हमयते नारिकाल गशो गजबूर तो प्यारे बच्चों, हम अंतिम चंद की और आगे बढ़ते हैं, अंतिम चंद मैं पढ़ने जा रहे हूँ, पपीहा पुकार रहा था छिपा, सियार विचरते थे आराम से, उजाला हो गया और तारा छिपा, लहरे उठी थी सरोवर में, तारा चमकता था अंतर में, तो हम अंतिम चंद को अगर देखेंगे, तो इससे पहले के जो चंद हैं, उनमें हमने देखा था, जब रात हुई थी, रात के समय सरोवर के आसपास का कैसा परिवेश होता है, कैसा वातावरन होता है, वो हमने देखा, अब हम देखेंगे कि सुबह होने वाली है, और रात को क्या क्या हुआ, और रात को उस समय जो बन में जो प्रानी घूंगते हैं, जो चिडिया रहती हैं, उनमें उन्होंने क्या किया उस समय, रात के समय में, अब देखते हैं, यहां प और रात के समय में क्या होता है अमें प्राए हुनुई फिर फिर्ण है को चलने हैं हाल रात के शेल में इसनले और कोच्छपिश करएं कना रहा defining होगो हनोे लिए अलिजितास तक विंगे क्या नम्य इद्यृ आता वि裸य होता ऐओ दिझे हुआ होताज है और तारा छिपा, आरू जेतियाय पुहर हो जाए, जेतियाय हुजोद होई, पुहर हुआ लोगे-लोगे, की हो जाए? तौराबूर लुकाए जाए, हेटु के कोई से, जे उजाला हो गया, और तारा छिपा, तौराबूर पुहर हुआ लोगे-लोगे, कुमा लुकाए कोई, लेहरे उठती थी सरोवर में, और लेहरे उठती थी सरोवर में, और तारा चमकता था अंतर में, और तारा बने खोड़ जिलीकी असे तारा हुर्जो उलुआ लोगे तारा जिलीको निहीं, हुर्जो पुहरे हेक करी पिला, हेकर ले आमी तारा जोडियो जिलीकी ठाके आमी गौम नेपाऊं, लेहरे उठती थी सरोवर में, पुखुरी पानी मारिया सेरी फेले ही फेले धो उठी असे और तारा चमकता था और तारा चमकता था अंतर में और तारा कहीं छिप कर चमक रहा था तो हमने चंद तीन भी समाप्त कर लिया है आशा करती हूँ आप सभी को यह कविता जो मैंने आपको पढ़ाया समझाया समझ में आया और मैं भविश्य में आप सभी के लिए और भी बहुत सारी आपकी पुर्चक से कविताएं और पांठ प्रस्तुत करती रहोंगी धन्यवा झाल